दोस्तों, आप सभी का स्वागत है obtuse S पे। तो CUCET 2022 जो कि इस बार आपकी nta इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने वाली है, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट जो है, तो इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगी, Application Form कब तक आ रहा है और Registration कब से स्टार्ट होगा, Syllabus क्या रहेगा आपके यूजी और पीजी कोर्सेज़ के लिए, और क्या Date रहेगा एग्ज़ाम का, कब तक Notification जारी हो सकता है, इसके बारे में डिटेल एनालिसिस करेंगे और फॉर्म भरने का क्या प्रोसीजर होगा। ठीक है, तो आप लोग इस वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलेगा, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको जितनी भी यूनिवर्सिटी से भी अपडेट है वो लगातार मिलती रहेगी। तो देख लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है आपका फुल अपडेट इसके बारे में। तो CUCET का जो Application Form है वो मार्च तक रिलीज़ होने के बाद की जा रही है कि जो CUCET का Application Form है वो मार्च 2022 तक जो है आपका रिलीज़ हो जाएगा, क्योंकि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ क्या है जब तक इंटरेस्टेड नहीं होंगी इसमें, क्योंकि अभी हमें पता है कि 14 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि आपकी इसमें इंटरेस्टेड हैं CUCET कंडक्ट करवाने में। इससे पहले हम जानते थे कि सारी यूनिवर्सिटीज़ जो है अपने यूजी और पीजी कोर्सेज़ के अलग से एंट्रेंस टेस्ट जो है करवाती थी, पर जो है आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये निर्णय लिया गया था कि जो है अब एग्ज़ाम क्या होगा, एक एग्ज़ाम होगा जिससे कि आप जो है किसी भी यूनिवर्सिटी में अपना एडमिशन ले सकते हैं, जैसे आप नीट और जेई में देखते थे। तो 14 आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटी और 4 जो है स्टेट यूनिवर्सिटी है, जिसके लिए आप जो है CUCET के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो है आपके मार्च से जो है स्टार्ट हो जाएगी, इसके लिए आपका रिलीज़ कर दिया जाएगा फॉर्म, और आप इसको जो है अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन मतलब माध्यम के द्वारा। ठीक है, और हम इसमें पूरा डिटेल देखेंगे कि किस तरीके से आपका एप्लीकेशन प्रोसीजर होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देख लेते हैं CUCET के बारे में। और after the announcement of central university common entrance test eligible candidate will able to apply taking admission in 14 central university. याद रखिएगा 14 आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं। अभी हम आगे उसके बारे में जानेंगे कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी अभी इसके अंतर्गत आ रही हैं। और, uh, it can be expected that the online application for CUCET 2022 start second week of the April. ठीक है, याद रखिएगा सेकेंड वीक जो है अप्रैल का, वहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। एंड आपका जो थर्ड वीक है मई का, उस दिन से आपका एग्ज़ाम होना स्टार्ट हो जाएगा, अगर कोरोना का वेव इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रहा तो। ठीक है, सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल जो है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होगा और examination will head in third week of May. ठीक है, ये Application Form की बात थी अप्रैल में, मार्च में जो है भरा जाना स्टार्ट होगा और अप्रैल तक भरा जाएगा और मई से एग्ज़ाम कंडक्ट होगा।
नेक्स्ट देख लेते हैं हम Application Form क्या होगा। तो अभी इवेंट जो डेट्स इसमें दी गई है वो टेंटेटिव है, ये चेंज भी हो सकती है। तो Application Form का जो Notification है वो थर्ड वीक ऑफ मार्च जो है जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि अगर नॉर्मल कंडीशन रही तो, पर अभी तो एज़ पर अगर हम लोग न्यूज़ के माध्यम से देखें तो अभी कोरोना का जो है बढ़ लगातार ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ रहे हैं, पर एक्सपेक्टेड है कि मार्च में जो है आपके थर्ड वीक से ये Application Form स्टार्ट हो जाएगा। आपका सेकेंड वीक अप्रैल तक आप इसको फॉर्म भर सकेंगे, ठीक है। एंड कब हो जाएगा आपका? अप्रैल में लास्ट में जो आपका फोर्थ वीक है उसमें आपका ये Application Form एंड हो जाएगा, यानी अब उसके बाद फॉर्म भर नहीं सकते। एडमिट कार्ड की बात कर लेते हैं तो मई के सेकेंड वीक तक एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा, थर्ड वीक से आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। प्रोविजनल आंसर की की बात करते हैं तो फर्स्ट वीक ऑफ जून जो है 2022 से जो है आपका प्रोविजनल आंसर की आना स्टार्ट हो जाएगा एंड फिर उसके बाद जो फाइनल आंसर की आपकी आएगी वो लास्ट यानी थर्ड वीक ऑफ जून से आपकी फाइनल जो है आंसर की जारी कर दी जाएगी और सेकेंड वीक ऑफ जुलाई तक रिज़ल्ट अभी आपका पब्लिश कर दिया जाएगा। तो ये एक तरीके से आपका आप देख सकते हैं, अगर नॉर्मल कंडीशन होगा तो यही वाला जो है पैटर्न फॉलो किया जाएगा, क्योंकि जो है केसेस जिस तरीके से बढ़ रहे हैं वैसे तो टेंटेटिव है, चेंज भी हो सकता है, पर अगर नॉर्मल केस रहा तो पक्का से यही जो है पैटर्न फॉलो होगा। यानी मार्च से third March, third week of March से जो है आपका Application Form भरा जाएगा, फिर जो है अप्रैल फोर्थ वीक तक फॉर्म का जो है Application Form का एंड हो जाएगा, फिर उसके बाद आपकी सेकेंड वीक ऑफ मे जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा एंड थर्ड वीक ऑफ मे जो है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। फिर प्रोविजनल आंसर की आपकी फर्स्ट वीक में आएगी, सेकेंड या फिर थर्ड जो है फाइनल आंसर की आ जाएगी जून में, और जो है जुलाई के सेकेंड वीक तक रिज़ल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा। तो आप लोग जो है स्पेशली यूजी कोर्सेज़ के बच्चे ध्यान से देखेंगे, क्योंकि आज मैंने जो अपडेट दिया था उसके अकॉर्डिंग जो है अभी यूजी कोर्सेज़ में ही सिर्फ अप्लाई करने की बात की जा रही है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं। Eligibility criteria, criteria for Central University Common Entrance Test 2022 in terms of educational qualification for both UG and PG courses tabulated below. हम देख सकते हैं दोनों कोर्सेज़ के लिए है, तो याद रखिएगा यूजी कोर्सेज़ के लिए हमें पता है हमारा बारह पास होना चाहिए, इंटरमीडिएट तक हम पास होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, चाहे स्टेट हो चाहे सेंट्रल हो, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम पीजी की बात कर सक करें तो जो है आपका इलेवन ट्वेल्थ साथ ही साथ आपके यूजी होना चाहिए, फिर आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं कौन कौन से जो है यूनिवर्सिटीज़ जो है आपकी इसके अंतर्गत अभी आ रही हैं, तो देख लेते हैं इसमें डिटेल में दिया हुआ है।
असम यूनिवर्सिटी आती है और यूनिवर्सिटी ऑफ जो है central university of Andhra Pradesh, ठीक। आप देख सकते हैं यहाँ पर central university of Gujarat, central university of Haryana, central university of Jammu and central university of Jharkhand, central university of Karnataka, Kashmir, Kerala, Orissa, Punjab, Rajasthan, south Bihar and आपका तमिलनाडु भी आता है। एंड बेंगलुरु में आपका B R Ambedkar school of economics university भी आपका आता है एंड बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी भी इसके अंतर्गत आती है। और आपका है नेक्स्ट और भी दो यूनिवर्सिटीज़ दी है, Sardar Patel university, police security and criminal justice. ये जो है अभी चौदह यूनिवर्सिटीज़ हैं और चार जो स्टेट यूनिवर्सिटीज़ भी इसके अंतर्गत जो है अभी आती हैं। पर अभी डी ने क्लियर कर दिया है कि वो भी अपना सी you city के अंदर ही जो एग्ज़ाम होता है कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, वो भी यूजी कोर्सेज़ के लिए करवाएगी, ठीक है। इस बार से डी यू ने अपने यहाँ पर ये चीज़ क्लियर कर दी है। अब एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं कि क्या फ़ीस रहेगी, ठीक है। तो central university common entrance test के लिए जो फ़ीस है वो आपका जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए आठ सौ रहेगी। क्योंकि आपको पता है कि आप जो है बहुत सारे, जब आपको आप ट्वेल्थ पास करते हो तो आपको बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ के लिए एंट्रेंस देना होता है, तो अलग-अलग जो है फॉर्म भरने पड़ते हैं, तो काफ़ी जो है कॉस्ट आता तो एक कॉस्ट बर्डन आपका कम हो जाएगा, आठ सौ फीस लगेगी आपकी सिर्फ, और इसी के बेसिस पे आप जो है बहुत सारे अच्छे अच्छे यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले पाएंगे। एस सी एस टी की बात कर लेते हैं तो तीन सौ पचास रुपये पी डब्ल्यू डी कैटेगरी जो है उसके लिए कोई भी पैसे नहीं लगेंगे। तो कैटेगरी वाइज ये डिवाइडेड है, general category eight hundred, S C S T तीन सौ पचास और फिर उसके बाद पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के लिए ज़ीरो रुपीज़ है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग जो आपका दिया हुआ है। अब इसके एग्ज़ाम के पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं तो एग्ज़ाम जो है आपका ऑफलाइन मोड में ही कंडक्ट करवाया जाएगा और अब आपका ये रिटर्न मतलब ऑफलाइन मोड ऑब्वियस सी बात है वो रिटर्न फॉर्म में ही होता है, ना कि सीबीटी में। तो आपका ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम का जो ड्यूरेशन होगा वो दो घंटे का होगा, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर टू आवर में ही एग्ज़ाम आपका कंडक्ट हो जाएगा, ठीक है। And within two hour candidate को जो है सॉल्व कर लेना है सारा क्वेश्चन। और कितने क्वेश्चंस होंगे इसकी बात कर लेते हैं। There will be total hundred multiple choice question, ठीक है। एमसीक्यू आधारित पेपर होगा, ठीक है। सौ प्रश्न होंगे उसके अंदर और एक मार्क्स का एक क्वेश्चन, यानी सौ क्वेश्चंस होंगे और एक मार्क्स आपको रिवॉर्ड किया जाएगा अगर आपका आंसर सही रहता है। अगर आपका आंसर रॉन्ग होता है तो याद रखिएगा माइनस मार्किंग की भी स्कीम यहाँ पर अप्लाइड होती है। वन फोर्थ मार्क्स आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा आपके जो मार्क्स आपने गेन किया है। तो याद रखिएगा माइनस मार्किंग वाला सिस्टम भी यहाँ पर अप्लाइड होगा। Examination questions will contain two section, first part A and section B. दो पार्ट्स में होंगे आपके, पार्ट ए पार्ट बी।
अब पार्ट ए में क्या होता है ज़रा उसको ध्यान से देख लेते हैं, क्योंकि अभी बच्चों का कन्फ्यूज़न है कि एग्ज़ाम कैसे होगा, इसका पैटर्न क्या है। तो पार्ट ए की बात कर लेते हैं। Question will contain twenty five question from the English language, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दो पार्ट्स है तो इसको थोड़ा अच्छे से समझिएगा कि 25 क्वेश्चंस होंगे और आपके इंग्लिश लैंग्वेज के लिए general awareness, mathematical aptitude, analytical skill, ठीक है, ये सब आपका इसके अंदर इन्वॉल्व होगा। 25 क्वेश्चन जो होंगे आपके इंग्लिश लैंग्वेज, जनरल अवेयरनेस यानी जीए और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड और एनालिटिकल स्किल से। सेक्शन बी है वो देख लेते हैं क्या होगा। तो 75 क्वेश्चन जो होंगे, 75 क्वेश्चन जो होंगे आपके डोमेन ऑफ जो नॉलेज ऑफ कैंडिडेट, यानी जिस नॉलेज से आप पढ़ के आएँगे, मान लीजिए मैथमेटिक्स ब्रांच से पढ़ के आए तो 75 क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स से, साइंस से रहेगा, ठीक है। कॉमर्स से पढ़ के आए तो कॉमर्स का रहेगा, और आपका जो और भी है, जो और भी ब्रांच है ह्यूमैनिटीज़ से है तो आपको ह्यूमैनिटीज़ के सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 75 क्वेश्चन। तो याद रखिए पार्ट ए में जो है आपका English, GA, mathematical aptitude, analytical skill, यानी आपका एक तरीके से कह सकते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को भी देखा जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं Application Form कैसे फिल करेंगे। तो हमारा जो ये Application Form फिल होगा वो C U C T N T A dot N I C dot I N इन पे होगा, तो आप लोग लगातार इसको ट्रैक करते रहिएगा। और इसमें जो है आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्योंकि आप जो है पास आउट करेंगे तो कुछ डॉक्यूमेंट्स भी आपको देना होगा, तो वो डॉक्यूमेंट्स भी आपका रेडी होना चाहिए, ठीक है। अब ये प्रोसीजर मैं अभी यहाँ पर नहीं बताऊँगी, क्योंकि आपके लिए जो ज़रूरी है क्या है कि क्या-क्या प्रोसीजर है, कैसे होगा कैसे नहीं होगा, क्या-क्या कितने मार्क्स के होंगे, वो ज़रूरी था। तो एक बार फिर से मैं पूरी चीज़ आपको फिर से बता देती हूँ कि याद रखिएगा CUCET जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है इस बार जो है आपके जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है उसने बोला है कि बहुत सारी जो यूनिवर्सिटीज़ है अब कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के माध्यम से अपने बच्चों को जो है लेंगी कॉलेज में एडमिशन उसके आधार पे ही। तो इसके अंतर्गत जो है आपको CUCET एक एग्ज़ाम देना होगा, जिसकी Application Form फ़ीस होगी आठ सौ रुपये। ये किसके लिए होगी? आपके जनरल कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, ठीक है। और जबकि हम बात कर लेते हैं एस सी एस टी के लिए, तो एस सी एस टी के लिए आपके लिए तीन सौ पचास रुपये पेड करने होंगे, क्लियर। और पी डब्ल्यू डी के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है। अगर हम यूजी कोर्सेज़ के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। अगर हम पीजी के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको जो है फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या क्लियर करना ज़रूरी है यूजी कोर्सेज़ के लिए। जैसे मतलब मान लीजिए कि आप बीए किए हों, बीएससी किए हों, है ना, ये सब आपको क्लियर करना ज़रूरी है, तभी आप आगे फर्दर अप्लाई कर सकते हैं पीजी कोर्सेज़ के लिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि कितने क्वेश्चन आएंगे। तो पेपर जो है दो घंटे का होगा, ठीक है, और रिटर्न में होगा, ठीक है, रिटर्न होगा ना कि ऑनलाइन, रिटर्न एग्ज़ाम होगा। और सिर्फ जो है उसमें सौ क्वेश्चन हो, होंगे और एक क्वेश्चन जो है, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। और इसमें माइनस मार्किंग भी है, ठीक है, आपके वन फोर्थ मार्क डिडक्ट कर लिए जाएंगे अगर आप जो है रॉन्ग क्वेश्चन करते हो। अब इसमें दो सेक्शंस होंगे, एक, एक सेक्शन ए होगा, एक सेक्शन बी होगा। तो सेक्शन ए में पच्चीस जो क्वेश्चन है वो आपके जो है मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, एनालिटिकल एप्टीट्यूड और जीए पूछा जाएगा और आपका क्या पूछा जाएगा, इंग्लिश, है ना, इंग्लिश के जो क्वेश्चन होंगे वो पूछे जाएंगे। जबकि बी सेक्शन में पचहत्तर क्वेश्चन होंगे जो आपके सब्जेक्ट रिलेटेड है उससे पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये पूरी तरीके से आपकी डिटेल इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर CUCET से रिलेटेड। और एक चीज़ याद रखिएगा, अभी पीजी कोर्सेज़ के लिए ऐसा कुछ कहा नहीं गया है एज़ फॉर माय नॉलेज। तो जैसे ही पीजी कोर्सेज़ के लिए कुछ अपडेट आती है तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूँगी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सपोर्ट करिए, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करिएगा, ठीक है। और चैनल से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।